तो हे गाइस, आज हम फिर आप लोग के लाए हैं static gk का top ten most important question जो कि प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है और हिस्ट्री, पॉलिटी, उसके बाद ज्योग्राफी से रिलेटेड सारे क्वेश्चन होंगे और उनको हम विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ डिस्कशन करने वाले हैं। और फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे सारे क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि कौन लोकसभा को इसकी अवधि के समाप्त होने के पूर्व भंग कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का कहने का ये मतलब है कि कौन जो है लोकसभा को भंग कर सकता है, इसकी अवधि समाप्त होने से पहले भी लोकसभा को भंग कर सकता है। कौन कर सकता है भंग? लोकसभा को विघटन कर सकता है, आपको यही बताना है। ऑप्शन में आपको दिया राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री के सलाह पर राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, इन्हें कोई नहीं। तो ये चार ऑप्शन दिया है, बताना है कि लोकसभा को कौन विघटन कर सकता है, भंग कर सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए ऑप्शन में राष्ट्रपति भी दिया है, अब प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति, तो ये दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति करेगा। भंग तो राष्ट्रपति ही करेगा, लेकिन प्रधानमंत्री की सलाह पर ही राष्ट्रपति लोकसभा को विघटन करेगा, भंग करेगा। और इससे क्वेश्चन पूछेगा कि लोकसभा को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर भंग करता है किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग किया जाता है, तो हो जाएगा अनुच्छेद पचासी। तो अनुच्छेद पचासी के अंतर्गत प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति लोकसभा को अवधि के समाप्त होने से पूर्व ही भंग कर सकता है। आप इसे याद रखिएगा। और जो प्रधानमंत्री होता है लोकसभा में बहुमत दल का नेता होता है, और जो लोकसभा में बहुमत दल का नेता होता है उसे ही राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त करता है। तो ये सारे क्वेश्चन को आप इसे याद रखिएगा। ये पॉलिटी से संबंधित क्वेश्चन था और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछ लिया गया है एग्जाम में। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि राज्यसभा किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? राज्यसभा यानी कि उच्च सदन, राज्यसभा पता ना आप लोग को उच्च सदन है, अपर हाउस है। तो राज्यसभा को किसके द्वारा भंग किया जा सकता है, आपको यही बताना है। ऑप्शन में आपको दिया है लोकसभा, राष्ट्रपति, संवैधानिक संशोधन, इनमें से कोई नहीं, यानी कि नन। तो ये चार ऑप्शन है, बताना कि राज्यसभा जो है अपर हाउस, इसको कौन भंग कर सकता है। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि इनमें से कोई नहीं, नन। तो राज्यसभा को आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, कोई भी भंग नहीं किया कर सकता है। राज्यसभा को कोई भी भंग नहीं कर सकता, चाहे वो प्रधानमंत्री हो या राष्ट्रपति हो, राज्यसभा को कोई भी भंग नहीं कर सकता है, विघटन इसका नहीं कर सकता। लेकिन लोकसभा का कर सकता है। अनुच्छेद पचासी के अंतर्गत प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति कर सकता है लोकसभा को विघटन भंग, लेकिन राज्यसभा को भंग नहीं कर सकता है कोई भी, क्योंकि ये अस्थायी सदन है, ये अस्थायी सदन है राज्यसभा। लेकिन जो लोकसभा थे वो फ्रेंड्स अस्थायी सदन है, उसको भंग किया जा सकता है, राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता किसी के भी द्वारा। आप इसे याद रखिएगा। लोकसभा को निम्न सदन बोलते हैं, राज्यसभा को उच्च सदन बोलते हैं। अब ये दोनों बातों को याद रखिएगा। और सदन के पता है ना, संसद जो है, संसद के तीन पार्ट हैं, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति। संसद अनुच्छेद उनासी के अंतर्गत आता है, लोकसभा अनुच्छेद इक्यासी, राज्यसभा अनुच्छेद अस्सी। तो ये तीनों को आप याद रखिएगा, इससे रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी पॉलिटी से था। तो बता दें हम, चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन है कि गोबर गैस का मुख्य घटक है, तो बताना है कि गोबर गैस का मुख्य घटक क्या है। इसके साथ हम ये भी जानेंगे इनका आविष्कार सबसे पहले किसने किया था गोबर गैस का। ऑप्शन में आपको दिया methane, carbon dioxide, acetylene, ethylene, ethylene. तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स, मीथेन। तो गोबर गैस का मुख्य घटक क्या है? मीथेन है। और गोबर गैस का आविष्कार किया था सीबी देसाई। आप इसे याद रखिएगा कि सीबी देसाई ने गोबर गैस का आविष्कार किया था और गोबर गैस का मुख्य घटक मीथेन है। इसके अलावा पूछेगा बायोगैस का मुख्य घटक मीथेन, प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक मीथेन, नेचुरल गैस का मीथेन, सीएनजी का मीथेन, धान के खेत में मीथेन। ये सभी क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। बहुत बार पूछ लिया जाता है कि धान के खेत में कौन सा गैस पाया जाता है? मीथेन। बायोगैस का मुख्य घटक कौन सा होगा? मीथेन। सीएनजी का मुख्य घटक मीथेन, गोबर गैस का मुख्य घटक मीथेन। तो ये सभी क्वेश्चन को आप इससे रिलेटेड याद रखिएगा, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि किस स्थान पर भगवान महावीर की मृत्यु हुई थी? बताना है कि महावीर स्वामी की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी। ऑप्शन आपको दिया कुशीनगर, वैशाली, राजगृह, पावापुरी। तो इसका आंसर बता दें ऑप्शन डी हो जाएगा पावापुरी। पावापुरी में भगवान महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी और इनका जन्म हुआ था वैशाली कुंडग्राम में। बिहार के वैशाली के कुंडग्राम में महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी और ये जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थंकर थे और जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक महावीर स्वामी को ही माना जाता है। और जैन धर्म का पहला मतलब पहला जो तीर्थंकर थे वो थे ऋषभदेव, और तेईसवां थे पार्श्वनाथ और चौबीसवां थे महावीर स्वामी। इसका मृत्यु पावापुरी में हुआ, आप इसे याद रखिएगा। और ये जैन धर्म से संबंधित है और जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कौन थे? महावीर स्वामी। तो इतने सारे क्वेश्चन को आप इससे रिलेटेड याद रखिएगा। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि लोकसभा की सदस्यता के लिए एक उम्मीदवार की आयु कम नहीं होनी चाहिए। कितना से कम नहीं होनी चाहिए? लोकसभा का अगर सदस्य बनना है किसी भी उम्मीदवार को, कितने वर्ष से कम उसका आयु नहीं होना चाहिए? ऑप्शन आपको दिया इक्कीस वर्ष से कम, पच्चीस वर्ष से कम, तीस वर्ष से कम, पैंतीस वर्ष से कम। तो इसका आंसर बता दे ऑप्शन बी हो जाएगा फ्रेंड्स, पच्चीस वर्ष से कम, यानी कि न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। लोकसभा के सदस्य बनने के लिए किसी भी उम्मीदवार को न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष। और राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए तीस वर्ष, याद रखिएगा। राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए तीस वर्ष, लोकसभा के सदस्य बनने के लिए पच्चीस वर्ष। तो आप ये दोनों को याद रखिएगा, लोकसभा को निम्न सदन, राज्यसभा को उच्च सदन। लोकसभा को भंग कर सकता है, राज्यसभा को भंग नहीं कर नहीं किया जा सकता है। तो ये सारे क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। वर्तमान में लोकसभा के जो अध्यक्ष है कौन है? ओम बिरला है। और राज्यसभा के जो सभापति है वो पता है ना, राज्यसभा के सभापति कौन होता है? देश के उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति कौन है? एम वेंकैया नायडू। तो आप सभी क्वेश्चन को याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, पॉलिटी से ये भी क्वेश्चन। चूंकि बता दे रहे हैं आज हम पॉलिटी से तीन चार क्वेश्चन लाए हैं और सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम आपको करा दे रहे हैं। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है ये भी पॉलिटी से फ्रेंड्स कि राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद के मामले को संदर्भित किया जाता है। नहीं, जो राष्ट्रपति का अगर चुनाव हो रहा है, मान लीजिए कोई विवाद उत्पन्न हो गया, तो उस विवाद को निपटारा कौन करेगा, सुलझाएगा कौन, आपको यही बताना है। ऑप्शन में आपको दिया मुख्य निर्वाचन आयुक्त, सर्वोच्च न्यायालय, संसद, इनमें से कोई नहीं। तो बताना है आपको कि राष्ट्रपति के चुनाव में अगर कोई भी मामला आ गया किसी भी तरह का, उनको मतलब दूर कौन करता है, संदर्भित कौन करता है, उस मामले को निपटारा कौन करता है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति के चुनाव में कोई भी मामला हो उनको निपटारा करता है सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद इकहत्तर के अंतर्गत। अनुच्छेद इकहत्तर के अंतर्गत राष्ट्रपति के चुनाव में जो भी मामले हैं उनका निपटारा किया जाता है। आप इसे याद रखिएगा, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अनुच्छेद को याद रखिएगा, अनुच्छेद इकहत्तर के तहत राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित जो भी विवाद है उनका निपटारा कर, कौन करेंगे, उच्चतम न्यायालय यानी कि सर्वोच्च न्यायालय। आप इसे याद रखिएगा। और सर्वोच्च न्यायालय का अभी वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश कौन है, अड़तालीस नंबर के एन वी रमन्ना और सैंतालीस नंबर के थे एस ए बोबड़े। तो ये सभी क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि भारत का संविधान अंगीकृत हुआ और अस्तित्व में आया। तो बताना है कि भारत का संविधान कब अंगीकृत हुआ और कब अस्तित्व में आया, आपको यही बताना है। यानी कब स्वीकारा गया था, कब अंगीकृत हुआ था, कब लिखकर तैयार हुआ था, बनकर तैयार हुआ था और कब अस्तित्व में आया, कब लागू हुआ। ये दो क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन में है। ऑप्शन में आपको दिया छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास और छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो ये चार ऑप्शन है, इसमें दो क्वेश्चन का आंसर है, इसलिए इतना बड़ा ऑप्शन है, इसलिए हम आपको बता दे रहे हैं। आप लोग देखिए किस ऑप्शन में इसका आंसर होगा कि भारत के संविधान को कब अंगीकृत किया और कब अस्तित्व में आया। तो आप लोग को पता होगा अंगीकृत और स्वीकृत किया गया था जो बनकर तैयार हुआ था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास और अस्तित्व में आया यानी लागू कब हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो ये देखिए किस ऑप्शन में, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ऑप्शन ए में है। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ था, अंगीकृत किया गया था, स्वीकृत किया गया था और लागू हुआ था, अस्तित्व में आया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। आप इसे याद रखिएगा। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि संविधान सभा, जो संविधान है फ्रेंड्स, संविधान बनाने में संविधान सभा ने समय लिया, कितना समय लिया, कितना समय में संविधान सभा ने संविधान को बना लिया। ये क्वेश्चन तो आप जानते ही होंगे। ऑप्शन आपका दिया दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, तीन वर्ष दस माह दस दिन, चार वर्ष ग्यारह माह ग्यारह दिन, पाँच वर्ष पाँच माह पाँच दिन। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन लगे थे संविधान को बनाने में। और संविधान को बनाया था किसने? संविधान सभा ने। तो संविधान सभा का गठन उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन के अंतर्गत हुआ था और प्रथम बैठक नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को दिल्ली में हुआ था और जिसका अध्यक्षता किसने किया था? सच्चिदानंद सिन्हा। वो तो अस्थायी थे, बाद में ग्यारह दिसंबर को अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया किसे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। आप इसे भी याद रखिएगा। और अस्थायी सदस्य पूछेगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और अस्थायी डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। लेकिन संविधान सभा का प्रथम बैठक की अध्यक्षता कौन के थे? सच्चिदानंद सिन्हा, क्योंकि वो उस समय सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे, उम्रदराज व्यक्ति थे, सबसे अधिक उम्र के, इसलिए उसको चुना गया था अध्यक्ष के तौर पर। कहाँ हुआ था अधिवेशन? दिल्ली में। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है, राज्य के राज्यपाल अपने कार्यों हेतु उत्तरदायी हैं। किसके प्रति उत्तरदायी हैं राज्य के राज्यपाल? ऑप्शन आपको दिया है राज्य विधायिका के प्रति, राज्य विधानसभा के प्रति, राष्ट्रपति के प्रति, प्रधानमंत्री के प्रति। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जान लीजिए राज्यपाल जो है उनका नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है, तो उसी के प्रति वो उत्तरदायी होंगे ना। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति के द्वारा ही राज्यपाल की नियुक्ति किया जाता है और राष्ट्रपति जब जब तक चाहेगा तब तक राज्यपाल अपने पद पर बना रहेगा। इसलिए आप याद रखिएगा राज्यपाल जो उत्तरदायी होते हैं किसके प्रति? तो राष्ट्रपति के प्रति। राष्ट्रपति किसकी किसकी नियुक्ति करता है हम उसको बता दे रहे हैं। राष्ट्रपति जो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होते हैं, उसके बाद अन्य न्यायाधीश उनकी नियुक्ति किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। प्रधानमंत्री की नियुक्ति किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। राज्यपाल की नियुक्ति नियुक्ति किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। अटर्नी जनरल जो होता है भारत का, उन उनका भी जो नियुक्ति किया जाता है अटर्नी जनरल का, किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। ये सभी क्वेश्चन को आप याद रखिएगा और राष्ट्रपति के द्वारा सभी को नियुक्ति किया जाता है। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। और ये आज का टॉप टेन क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में कि विज्ञान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है। ऑप्शन में आपको दिया पाँच सितंबर, चौदह नवंबर, अट्ठाईस फरवरी, चौबीस अक्टूबर। तो ये चार ऑप्शन है, बताना है कि विज्ञान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज का टॉप टेन क्वेश्चन हम डिस्कशन करा दिए विद एक्स्ट्रा फैक्ट के। आई होप आप सभी क्वेश्चन को समझ गए होंगे, याद भी हो गया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए और मेरा यूट्यूब चैनल Crazy Gs Adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। Thanks for watching video. धन्यवाद। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेशन के साथ।